Hello everyone, welcome to the subject planet. My name is Radhika Srivastava. जैसे कि हम यहाँ पर प्रिपरेशन कर रहे हैं UGC NET paper two education की, जिसमें हम डील कर रहे थे यूनिट सेवन के साथ। सेवन ए का सेक्शन हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा है, सेवन बी के भी कुछ टॉपिक्स को हमने कंप्लीट किया है। आज यहाँ पे हम देखेंगे टाइप्स ऑफ असेसमेंट के बारे में बात करेंगे, क्या रिलेशन है objective and effective, objective and outcomes के बीच में। उसके अलावा थ्री लर्निंग जो डोमेन्स है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके बाद ये आपका सेवन बी जो आपका पेडागॉजी, एंड्रोगॉजी एंड असेसमेंट है, वो बी सेक्शन यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ असेसमेंट की। ठीक है, इससे जो प्रीवियस की वीडियोज हैं, ठीक है, जिसमें हमने असेस मेजरमेंट, असेसमेंट और इवैल्यूएशन के बारे में पूरा डिफ्रेंशिएट करके पढ़ा था। ठीक है, जिसने भी वो वीडियो नहीं देखी है प्लेलिस्ट में जाके उसकी पूरी पहले की वीडियोस को पहले देख लो एक बार। ठीक है, तो यहाँ पे असेसमेंट से आप समझ पाओगे कि क्या कहने का मतलब है। ठीक, असेसमेंट क्या है? Is the way instructors, जितने भी इसमें कीवर्ड्स हैं मैंने कोशिश की है सबको रेड से हाईलाइट करने की। ठीक है, assessment is the way instructors gather data. ठीक है, यहाँ पे जो इंस्ट्रक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, डेटा को गैदर करते हैं about their teaching and and their student learning. मतलब ओवरऑल इनकी जो टीचिंग लर्निंग में जो भी डेटा डेटा होते हैं उसको गैदर कर, मतलब इसको गैदर करते हैं। उसके अलावा ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। ठीक है, असेसमेंट क्या है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है जिसमें हम स्टूडेंट के जो लर्निंग आउटकम्स होते हैं उनके बारे में बात करते हैं। ठीक है, टीचर यूज करता है इन इंफॉर्मेशन को स्टूडेंट की इम्प्रूवमेंट के लिए। ठीक है, जैसे ये जो टीचर्स होते हैं ये जितने भी इंफॉर्मेशंस हैं, ठीक है, उसको यूज करते हैं लर्नर्स की इम्प्रूवमेंट के लिए। ठीक है, अब टाइप्स ऑफ असेसमेंट अगर की हम बात करें तो यहाँ पे बेसिकली फोर टाइप्स के असेसमेंट है आपके। ठीक है, देखा जाए तो बहुत सारे हैं लेकिन हमें सिलेबस के अकॉर्डिंग फोर टाइप्स के असेसमेंट यहाँ पे देखना है, जिसमें प्लेसमेंट है, फॉर्मेटिव है, समेटिव है और डायग्नोस्टिक असेसमेंट है। देखो इसको पहले यहाँ फंक्शंस क्या होते हैं थोड़ा सा पहले ऐसे समझ लो। अगर समेटिव की बात करते हैं, ठीक है, समेटिव इवैल्यूएशंस की अगर इसमें बात करते हैं तो ये क्या होता है, आफ्टर the, मतलब हम जब पूरी टीचिंग लर्निंग हो चुकी होती है, सेमेस्टर एंड हो जाता है, तब ये वाला हम असेसमेंट यूज करते हैं। ठीक है, उसके बाद during the teaching learning, during the instructional process, ये क्या होता है, ये आफ्टर the instructional process क्या होता है, summative. During the instructional process क्या होता है, डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन और फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। डायग्नोस्टिक में क्या होता है आपका, जो लर्नर्स होते हैं उनकी स्ट्रेंथ और वीकनेस को आप डायग्नोस करने की कोशिश करते हो। फॉर्मेटिव क्या होता है, ये जो स्ट्रेंथ और वीकनेस भी होती है ना ड्यूरिंग द क्लासरूम, ठीक है, during the teaching learning process के टाइम पे ही आप स्टूडेंट की जो भी लर्निंग डिफिकल्टीज होती है उनको डायग्नोस करते हो, उसको सॉल्व करते हो। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन में क्या होता है, आप स्टूडेंट की इम्प्रूवमेंट पे ध्यान देते हो। तो ये ये जो दो आपके असेसमेंट हैं ये ड्यूरिंग द इंस्ट्रक्शनल प्रोसेस होते हैं। बिफोर इंस्ट्रक्शनल इंस्ट्रक्शनल प्रोसेस कहने का मतलब है प्लेसमेंट इवैल्यूएशन। ये क्या होता है, एंट्री बिहेवियर होता है। जैसे किसी भी एग्जाम, जैसे एमएड में आपको, जैसे एमएड है, आपको उसमें जब एडमिशन लेना था उसके लिए आपको एंट्रेंस देना पड़ा होगा, ठीक है, पीएचडी उसके लिए एंट्रेंस देना पड़ता है। तो ये क्या होता है, एक एंट्री बिहेवियर है, मतलब लर्निंग प्रोसेस में आने से पहले ये ये इवैल्यूएशन होता है, ठीक है, प्लेसमेंट इवैल्यूएशन। ठीक, अब देखो इसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। प्लेसमेंट इवैल्यूएशन, प्लेसमेंट असेसमेंट की अगर हम बात करते हैं, it provides information to the teachers about the learner whom he she deals with relating to their existing knowledge. मतलब प्लेसमेंट इवैल्यूएशन एक तरीके की इंफॉर्मेशन देता है टीचर्स को, वो किसके साथ डील कर रहे हैं, उनके पास उनके पास कितनी नॉलेज है, कितना एक्सपीरियंस है, ठीक है, और उन कितनी नॉलेज है, कितना एक्सपीरियंस है और कितना उनको टीच करना है। Placement assessment conducted before undertaking the teaching learning activities. It is basically used to measure the entry behavior or existing knowledge of the learner. मतलब जो प्लेसमेंट असेसमेंट किस लिए कराया जाता है कि हमारे पास कितनी प्रायर नॉलेज है, जो भी कॉन्टेक्स्ट है, ठीक है, जो भी चीजें हैं उसके बारे में हमारी एग्जिस्टिंग नॉलेज दे, देखी जाती है। जो टीचर्स होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ से इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं जो भी लर्नर्स हैं, ठीक है, उनके पास जिनके साथ वो डील करने वाले हैं, ठीक है, जिनको आगे वो टीच करने वाले हैं, तो उनके पास नॉलेज कितनी है। इसीलिए जो जितने भी आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशंस होते हैं पर्टिकुलर कोर्स में जब आप जाते हो तो उसके लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाते हैं। वो सिर्फ इसीलिए करवाए जाते हैं कि लर्नर्स के पास कितनी नॉलेज है, एग्जिस्टिंग नॉलेज उनकी चेक करने के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल इसका कीवर्ड क्या निकल के आता है कि एंट्री बिहेवियर देखता है। It is use to place student according to their prior achievement, ठीक है, और personal characteristics at the most appropriate point in an instructional sequence in a unique instructional strategy or a suitable teacher conducted through a placement testing. यहाँ पे क्या होती है, प्लेसमेंट टेस्टिंग होती है। The test that college and university uses to, यहाँ पे जो आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटीज हैं वो क्या करते हैं, ये सारे टेस्ट प्लेसमेंट असेसमेंट करवाते हैं। Placement evaluation is also referred to as pre assessment. ये क्या है, एक प्री असेसमेंट है, ठीक है, is conducted prior to instruction. उनको टीचिंग लर्निंग में मतलब उनको एडमिशन देने से पहले पर्टिकुलर कोर्स में, उससे पहले हम उनको असेसमेंट उनका लेते हैं। This is done to establish a base line from which individual student growth can be measured. This type of particular assessment is used to know the student skill level. इससे क्या पता चलता है, स्टूडेंट का स्किल लेवल पता चलता है जिस भी सब्जेक्ट में वो इनरोल करना चाह रहे हैं। It helps the teacher to explain the material more efficiently, ठीक है। This assessment are not graded. ये जो असेसमेंट है इसमें ग्रेडिंग नहीं होती है, ठीक है। Conducting a type of entrance examination for selecting learners to particular course. तो प्लेसमेंट इवैल्यूएशन क्या होता है, ये हमारे एंट्री बिहेवियर को या फिर एग्जिस्टिंग जो नॉलेज होती है उसको चेक करने के लिए प्लेसमेंट असेसमेंट होता है, ठीक है। अब प्लेसमेंट असेसमेंट के बाद बात करते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, ठीक है। Formative assessment, it is generally carried out throughout a course or project. It provide feedback information during the courses, project while learning is occurring. देखो फॉर्मेटिव असेसमेंट में क्या होता है, ड्यूरिंग द इंस्ट्रक्शनल प्रोसेस, ठीक है, ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है, ठीक है, ऑनगोइंग प्रोसेस होता है। ये जब आप क्लास ले रहे होते हो तब भी ये, तभी आप ये असेसमेंट का यूज करते हो, ठीक है। इसमें क्या करते हो, कोर्स के टाइम में ही टीचर्स क्या करते हैं, अपने जो लर्नर्स होते हैं उनको असेस कर पाते हैं, उनकी प्रोग्रेस को चेक कर पाते हैं कि लर्नर्स ने कितने में कितनी प्रोग्रेस हुई है और जहाँ पे उनको नीड है इम्प्रूवमेंट की वो भी उसको बता पाते हैं। When implementing a new, for example when implementing a new activity in a class, class में हमें एक न्यू एक्टिविटी करानी है, teachers can observe student and determine if the activity should be used again और नॉट। मतलब क्या है, क्लास में आप कोई एक्टिविटी कराना चाह रहे हो तो टीचर्स क्या करेगा, हर बच्चे को ऑब्जर्व करेगा, ठीक है, हर बच्चे को देखेगा कि इसको कितना समझ में आया कितना नहीं समझ में आया, फिर वो ये इंश्योर करेगा कि ये एक्टिविटी फिर से कराने की जरूरत हमें है या नहीं। प्राइमरी जो फोकस होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट का वो क्या होता है, identify the areas that may need improvement, मतलब उन एरियाज को फाइंड आउट करना जहां पे लर्नर्स को इम्प्रूवमेंट की जरूरत है। इससे क्या पता चलता है, हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि टीचर कितना इफेक्टिव है, ठीक है, कितना एक्टिव है, टीचर की इफेक्टिवनेस को यहाँ पे चेक किया जाता है। बेसिकली ये जो असेसमेंट होता है इसमें ग्रेडिंग नहीं होती है, ठीक है, ये लर्नर की प्रोग्रेस को डिटरमाइन करता है। टाइप्स ऑफ फॉर्मेटिव असेसमेंट की अगर बात करें, सबसे पहला आता है ऑब्जर्वेशन। क्या है? ऑब्जर्वेशन। टीचर क्या करेगा, क्लासरूम में जब टीचिंग लर्निंग कर रहा होता है तो उस समय क्या करे, वो ऑब्जर्व करे अपने बच्चों को। Observation during in class activities and non verbal feedback during lectures, ये सारा कुछ, ठीक है। मतलब पहला क्या है, ऑब्जर्वेशन के थ्रू वो कर सकता है। क्लास में है और बच्चों को वो ऑब्जर्व करे, एक्टिविटीज जब वो कर रहे हो उसके लिए नॉन नॉन वर्बल फीडबैक दे, लेक्चर्स जब दे रहा हो, ठीक है। फिर आता है reflection journal that are reviewed periodically, periodically review करे, ठीक है। In a class activities where student informally informally present their result, ठीक है, इनफॉर्मल इनफॉर्मली उनके रिजल्ट को प्रेजेंट करना, ठीक है। होमवर्क एक्सरसाइज हो गया आपका। फिर आता है क्वेश्चन एंड आंसर सेशन रखना, ये प्लान्ड और अनप्लान्ड दोनों हो सकता है, फॉर्मल और इनफॉर्मल वे में भी हो सकता है, कॉन्फ्रेंसेस हो सकती हैं इंस्ट्रक्टर और स्टूडेंट्स के बीच में, ठीक है। तो ये सारा कुछ आता है टाइप्स ऑफ फॉर्मेटिव असेसमेंट में। Then हम आते हैं सममेटिव असेसमेंट में। ये क्या होता है? एंड ऑफ द ईयर। ये क्या होता है? एंड ऑफ द ईयर, हमेशा ईयर के एंड में होता है। ये हमें रिजल्ट देता है, ठीक है। ये हमें क्या देता है? ये सारे कीवर्ड्स हैं। ये हमें जजमेंट देता है, ठीक है, जजमेंट की आप ये जो प्री डिटरमाइन हमारा गोल है, ठीक है, हमारे जो प्री डिटरमाइन है उस गोल को इस लर्नर ने अचीव किया है या फिर नहीं किया है, तो ये जजमेंट देता है, ठीक है, कि हाँ ये आ, ये प्री डिटरमाइन गोल था, इस लर्नर ने इस प्री डिटरमाइन गोल को फुलफिल किया है, ठीक है, अचीव कर लिया है। तो ये एंड ऑफ द ईयर होता है, यहाँ पे जजमेंट की बातें होती हैं, ठीक है। Generally it is carried out at the end of course और प्रोजेक्ट। ये हमेशा जब कोर्स खत्म होता है या फिर कोई प्रोजेक्ट खत्म हो रहा है तभी ये कंडक्ट होता है। It provides information and feedback, ठीक है, ये इंफॉर्मेशन देता है, फीडबैक देता है that sum up the teaching and learning process, they are evaluative. ये कैसे होते हैं? इवैल्यूएटिव होते हैं। They are made to summarise what student have learn and to determine, मतलब ओवरऑल सेशन में आपने कितना सीखा है, ठीक है, whether they understand the subject matter well और नॉट, ठीक है, स्टूडेंट ने कितनी मास्टरी हासिल की है या नहीं की है। This type of assessment assessment is typically graded. यहाँ पे क्या होता है? ग्रेड दिया जाता है कि ए है, ए प्लस है, ए है, ए है या फिर बी है, बी प्लस है, ऐसी ग्रेडिंग दी जाती है यहाँ पे, या फिर नंबर्स के फॉर्म में आपको ओवर, जैसे आपको रिजल्ट मिलता है ना एंड ऑफ द ईयर, बस वही है कि पूरी पूरे साल में आपकी कितनी प्रोग्रेस हुई है, जो भी प्री डिटरमाइंड गोल था, उस ऑब्जेक्टिव था, उसको आपने अचीव किया है या फिर नहीं किया है, ठीक है। और ये फॉर्मल में होती है, ये कैसा होता है? फॉर्मल प्रोसेस होता है। जबकि ये जो आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है ये फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों तरीके से किया जा सकता है, टीचर यूज कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ सममेटिव असेसमेंट की अगर हम बात करें, टर्म पेपर हो गया आपका, ठीक है, जो टर्म एग्जाम्स होते हैं, प्रोजेक्ट्स हो गया, बच्चों को प्रोजेक्ट जो कंप्लीट करके, पोर्टफोलियो हो गया, ये इसी में आएगा, परफॉर्मेंस हो गया, स्टूडेंट का इवैल्यूएशन हो गया कोर्स में, इंस्ट्रक्टर का सेल्फ इवैल्यूएशन, ये सारा कुछ क्या है? टाइप्स ऑफ सममेटिव असेसमेंट है।
Then आते हैं डायग्नोस्टिक असेसमेंट। इसका कीवर्ड क्या निकल के आता है, लर्नर की जो स्ट्रेंथ है, ठीक है, लर्नर की जो स्ट्रेंथ है और वीकनेस है, ठीक है, उसको डिटरमाइन करना, ठीक है, उनको जो भी प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, उनको ड्यूरिंग the instructional process जो भी प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, उसको क्या करना, इमिडिएटली सॉल्व करना। ये हेल्प करता है टीचर को to identify student present knowledge of the subject, of a subject, ठीक है। ये टीचर्स को हेल्प करता है कि स्टूडेंट के पास करंटली कितनी नॉलेज है, ठीक है, मतलब अभी बच्चे के पास कितनी नॉलेज है और उसे कितनी नॉलेज हमें देनी है, ये एक तरीके से जो गैप है ना उसको फुलफिल करने में मदद करता है। Their skill set and capabilities to clarify misconception misconception before the teaching takes place. <clears throat> Knowledge of the student strength and weakness can help the teacher to plan better on what to teach and how to teach, ठीक है। देखो इसमें डायग्नोस्टिक असेसमेंट में क्या होता है, जो टीचर्स होते हैं, ठीक है, ये टीचर्स को हेल्प करता है स्टूडेंट की स्ट्रेंथ और वीकनेस जानने में, ठीक है, उनको कितना आता है और हमें कितना पढ़ाने की भी और ज़रूरत है, उनको कौन से मेथड से, अगर हमको उनकी स्ट्रेंथ पता होगी और वीकनेस पता होगी तो ये हमारे लिए हेल्प करेगा कि हम अपने टीचिंग स्ट्रैटेजीज को, टीचिंग मेथड्स को उनके अकॉर्डिंग ला पाए, ठीक है। टाइप्स ऑफ डायग्नोस्टिक असेसमेंट की अगर बात करें तो प्री टेस्ट, ठीक है, सबसे पहले क्या करो, अगर हमने डायग्नोज करना है कि हमारे लर्नर्स को कितना आना आता है तो हम क्या कर ले, प्री टेस्ट ले ले, ठीक है, उनके उससे क्या पता चलेगा उनकी कितना उनको कंटेंट के बारे में नॉलेज है। फिर आता है सेल्फ असेसमेंट। सेल्फ असेसमेंट क्या होता है, यहाँ पे आइडेंटिफाई करें स्किल और कॉम्पिटेंसीज को। फिर आता है डिस्कशन बोर्ड रिस्पॉन्स, यहाँ पे कंटेंट स्पेसिफिक होता है ये। फिर इंटरव्यूज है, ठीक है, इंटरव्यू लेके देख सकते हो कि हाँ कि क्या चीजें उनको आप पता है क्या नहीं पता है, ठीक है। फिर आता है, अब ये देखो, ये सारा हम लोगों ने पूरा चार की बात की थी यहाँ पे, है ना। प्लेसमेंट असेसमेंट हो गया, ठीक है, ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शनल प्रोसेस, यहाँ पे क्या होता है, की बिहेवियर हम चेक करते हैं, या फिर की भी, आ, की नहीं, सॉरी, एंट्री बिहेवियर बोलो इसको। यहाँ पे हम क्या करते हैं, एंट्री बिहेवियर जो होता है स्टूडेंट का, ये कीवर्ड एग्जाम में आया भी हुआ है, एंट्री बिहेवियर चेक करते हैं प्लेसमेंट असेसमेंट में। फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट की प्रोग्रेस देखते हैं, ठीक है, उसका इम्प्रूवमेंट देखते हैं, कि, ठीक है, कितना इम्प्रूवमेंट हो रखा हुआ है। समेटिव असेसमेंट में क्या होता है, हम एंड ऑफ द कोर्स होता है, ये क्या होता है, एंड ऑफ द कोर्स होता है, ठीक है। यहाँ पे हम जजमेंट देते हैं, डिसीजन मेकिंग भी बोल सकते हो, ये एक तरीके से डिसीजन मेकिंग भी होता है, ठीक है। हम एक डिसीजन मेक बना लेते हैं कि जो प्री डिटरमाइंड गोल है उसको लर्नर्स ने अचीव किया फिर नहीं किया। डायग्नोस्टिक असेसमेंट क्या होता है, यहाँ पे स्टूडेंट की स्ट्रेंथ और वीकनेस दोनों देखते हैं, ठीक है? जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपने टीचिंग जो लर्निंग मटेरियल्स हैं या फिर मेथड है टीचिंग की, ठीक है, उसको हम ला सकते हैं अकॉर्डिंग उनकी अकॉर्डिंग उनकी लर्नर्स के, ठीक है? ये सारा कुछ हमने देख लिया, ठीक है? अब आ जाओ। देखो यहाँ पे मैंने फिर से डाला है डायग्नोस्टिक असेसमेंट क्या है? ये छोटे छोटे से कीवर्ड्स है जो आपको हेल्प करेंगे। Happens at the beginning of a lesson until course और एकेडमिक प्रोग्राम मतलब क्या होता है डायग्नोस्टिक जब हम लेसन्स को स्टार्ट कर रहे हो ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शनल प्रोसेस फॉर्मेटिव क्या होता है? ये इन प्रोसेस ये ऑन गोइंग प्रोसेस होता है। हम टीच कर रहे होते हैं तभी होता है ये, ठीक है? समेटिव क्या होता है? जब हमारा मतलब एक पीरियड एंड हो जाता है, एक सेशन एंड हो जाता है, उस टाइम पे हम ये करते हैं। फिर आता है कंफर्मेटिव ये मैंने जैसे बताया ना कि कई सारे असेसमेंट है, लेकिन हमें पढ़ने कितने हैं जो हमारे सिलेबस में है, ठीक है? कंफर्मेटिव असेसमेंट भी होता है, जहाँ पे हम इफेक्टिवनेस चेक करते हैं इंस्ट्रक जो भी इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं उसकी इफेक्टिवनेस को चेक करते हैं। नॉन रेफरेंस्ड और क्राइटेरियन रेफरेंस्ड ये आपके पेपर वन में है, ठीक है? नॉन रेफरेंस्ड और क्राइटेरियन रेफरेंस देखो नॉन रेफरेंस में क्या होता है? Compares student performance against fixed average norms ठीक है? मतलब कोई यहाँ पे हम स्टूडेंट की परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं। और क्राइटेरियन क्या होता है? इवेलुएट स्पेसिफिक स्किल्स और सेट यहाँ पे हम क्या करते हैं? किसी स्टैंडर्ड के साथ, ठीक है? चेक करते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट टू स्टूडेंट कंपेयर करते हैं, आप ऐसे याद रखो, ठीक है? फिर आता है ipsative assessment tracks learner progress ये कर, क्या करता है? लर्नर की प्रोग्रेस क्या करता है? ट्रैक करता है against their previous previous performance मतलब पहले लर्नर कि, को कितना आता था ठीक है? अब धीरे धीरे जैसे आ, आप क्लास में हो ठीक है? आपका यूनिट वन का आपने एग्ज़ाम दिया ठीक है? तो टीचर ने क्या किया? नोट किया कि इस बच्चे ने इतना परफॉर्म किया था। उसके बाद फिर से यूनिट एग्ज़ाम होता है, दूसरा यूटी एग्ज़ाम होता है, ठीक है? उसने फिर से आपकी प्रोग्रेस को चेक किया। मतलब ये क्या वो आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक कर रहा है कि पहले आपने कि, कि, कितना अच्छा कितना कैसी परफॉर्मेंस थी पहले आपकी और अब कैसी परफॉर्मेंस है, ठीक है? तो ये ओवरऑल आपकी प्रोग्रेस को ट्रैक करने का काम करता है, ठीक? तो ये सारा हो गया आपका टाइप्स ऑफ़ असेसमेंट में। अब आते हैं relationship between objective and outcome. Objective और आउटकम्स के बीच में क्या रिलेशन है? These terms are often use interchangeably, ठीक है, and they are all related to the teaching and learning that is expected to take place in a classroom.
जो भी ऑब्जेक्टिव और ऑब्जेक्ट आउटकम है, जैसे हमारा कोई एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव है, लर्नर्स अब उसको फुलफिल करेंगे नहीं करेंगे, ये हमें आउटकम मिलेगा। अगर लर्नर ने उसको अचीव कर लिया तो हमें आउटकम मिल गया, ठीक। हाउएवर, जबकि the difference between objective and outcome lies in the emphasis on who will be performing the activities. मतलब आउटकम किस पे डिपेंड करता है कि कौन एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है। Learning objective generally describe what an instructor और program aims to do whereas a learning. देखो मतलब ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो भी इंस्ट्रक्टर है, जो भी प्रोग्राम है, जिस उसका एम जो है, ठीक है, वो है हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव। अब उसको उन एक्टिविटीज को जो परफॉर्म करेगा वो होगा हमारा outcome. A learning outcome describe in observable and measurable term. हम आउटकम को क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, मेजर, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो objective, it describe the goals, intention of the professor who teaches the subject of a particular course. मतलब एक तरीके से कोई भी आपका प्रोफेसर है, अगर कोई सब्जेक्ट जैसे साइकोलॉजी टीच कर रहा है या फिर साइंस टीच कर रहा है, तो पर्टि-, उसका ऑब्जेक्टिव क्या हुआ, साइंस को टीच कर रहा है, तो साइंस के टॉपिक को पर्टिकुलर जो भी वो टॉपिक हो उसका, ठीक है, उसको वो आपको पढ़ाना चाह रहा है, उसमें मास्टरी दिलाना चाह रहा है, तो वो उसका ऑब्जेक्टिव है। तो आप, और ये उसका ऑब्जेक्टिव हो गया, और आप क्या हो, लर्नर्स हो, अब आपको उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है, ठीक। It often term as a input in the course, ठीक है। ऑब्जेक्टिव को हम क्या बोल सकते हैं, इनपुट भी बोल सकते हैं। स्टेट द पर्पस, ये पर्पस बताता है, ठीक है। कोर्स, कोर्स जो भी कोर्स है उसका क्या पर्पस है, क्या गोल है, ये सारी चीजें बताता है। इट फोकस ऑन कंटेंट, ये फोकस किस पे, ये आपके कीवर्ड है जितने मैं स्क्वायर में कर रही हूँ। It focus on content, skills, ठीक है, ये किस पे फोकस करता है कि जो भी क्या कंटेंट है, ठीक है, क्या स्किल्स है जो हमें क्लासरूम टीचिंग में यूज करनी चाहिए। It describe what the staff faculty will do. It can often be numerous, specific and detail, मतलब ये डिटेल में भी हो सकता है, छोटा मोटा भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। Assessing and reporting on each objective for each student may be impossible. Outcome क्या है, it catalogues the overreaching of product. वो क्या था, इनपुट था, ये क्या है, प्रोडक्ट है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, ये जो ऑब्जेक्टिव है ये क्या है हमारा, इनपुट है, ठीक है। और ये क्या है हमारा, आउटपुट क्या है हमारा, प्रोडक्ट है। ये क्या है, प्रोडक्ट है। आउटकम क्या है हमारा, सॉरी, प्रोडक्ट है। Of the course are the evidence that the goals are achieved. ये प्रोडक्ट ही बताता है कि गोल्स अचीव हुआ है या फिर नहीं हुआ है। They are statement that describe a list measurable and essential mastered content knowledge, reflecting skills आती है यहाँ पे, कॉम्पिटेंसीज आती है, ठीक है। Knowledge that student have achieved and can demonstrate upon successfully after completing a course. मतलब क्या है, ये एक तरीके से ये मेजरेबल होता है और ये बताता है कि जो भी नॉलेज जो भी स्किल्स स्टूडेंट ने आ, सीखा है वो क्या कोर्स वो कोर्स कंप्लीट करने के बाद उसको अप्लाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। यहाँ पे रिफ्लेक्टिव थिंकिंग आती है high level of thinking skills आती हैं that integrate course content and activities and can be observed as a behaviour skills discrete usable knowledge upon completing the course. मतलब आउटकम में क्या होता है ओवरऑल यहाँ पे हायर जो रिफ्लेक्टिव थिंकिंग होती है, ठीक है, कोर्सेज के साथ क्या होती है आपकी हायर ऑर्डर थिंकिंग इंटीग्रेट होती है। मतलब एक तरीके से हम यहाँ पे उसको बिहेवियर में ऑब्जर्व कर पाते हैं, उनके स्किल्स में देख पाते हैं। जब वो कोर्स कंप्लीट हो जाता है, जैसे आपने सेवेंथ में कोई टॉपिक पढ़ा है ना, एसिड एंड बेस पढ़ा या फिर फोर्स पढ़ा, अब उसके बाद जब आगे आप जाओगे, ठीक है, एट्थ में जाओगे, तो आपको पहले से वो सारे टॉपिक उसका बेस पता होगा और उसको आप हायर ऑर्डर मतलब और उससे हायर लेवल पे समझ पाओगे उसको। They are exactly what assessment are intended to specifically what the student will be able to do completing the course. या फिर आपने ग्रेजुएशन कर लिया, ग्रेजुएशन करने के बाद आपने कुछ जॉब वगैरह में उस उन स्किल्स का यूज किया, and accessible outcome can be displays displayed और ऑब्जर्व्ड एंड इवेल्युएटेड। ये जो आउटकम होते हैं हम उसको इवेल्युएट कर पाते हैं, ऑब्जर्व कर पाते हैं किसी क्राइटेरिया के against. Outcome are clearly measurable criteria for guiding the teaching learning assessment process in the course. Outcome कैसा होता है, हम इसको मेजर कर पाते हैं, इवेल्युएट कर पाते हैं, क्लियरली इसको हम इवेल्युएट कर पाते हैं, ठीक। तो ये सिंपल सा आपका रिलेशनशिप था ऑब्जेक्टिव एंड असेसमेंट में, सॉरी ऑब्जेक्टिव एंड आउटकम में, ठीक है। अब आगे हम देखेंगे यहाँ पे एक second, three domains of learning, ठीक है। लर्निंग के जो तीन डोमेन्स है आपके, उसको हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो रिलेशनशिप बिटवीन ऑब्जेक्टिव और आउटकम देख लिया। अब थ्री डोमेन्स ऑफ लर्निंग की अगर बात करें, लर्निंग के तीन डोमेन्स की बात करें तो कौन, ये तीन डोमेन दिए किसने थे, ठीक है, was created by Benjamin Bloom 1956 में, ठीक। कॉग्निटिव जो हमारी थिंकिंग से है, ठीक है, कॉग्न एफेक्टिव जो हमारी फीलिंग से रिलेट करता है, साइकोमीटर जो फिजिकल, मतलब ये मोटर स्किल्स पे काम करता है, ठीक है। और ये किस पे काम करता है, इमोशनल, और ये किस पे काम करता है, माइंड, कॉग्निशन, ऐसा समझ सकते हो। थ्री डोमेन्स ऑफ लर्निंग की बात करते हैं। ब्लूम टैक्सोनॉमी वॉज, ये ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी थी जिसे क्रिएट किया था बेंजामिन ब्लूम ने इन 1956। Publish a kind of classification of learning. इन्होंने जो हमारा अभी जो हमने ऑब्जेक्टिव और ये आउटकम पढ़ा है उसी से ये रिलेटेड है। Publish as kind of classification of learning outcomes and objective that have been used for everything from framing digital task and evaluating application to write question and assessment. इन्होंने क्या किया, जो भी लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स थे, आउटकम्स थे, उस उन्हीं को लेकर के इन्होंने लर्निंग को तीन डोमेन्स में बताया, ठीक है। इन्होंने हायरार्किकल हायरार्किकल ऑर्डर में दिया कि कॉग्निटिव स्किल्स क्या करती हैं, हेल्प करती हैं टीचर्स को। ये जो कॉग्निटिव स्किल्स हैं, अफेक्टिव स्किल्स हैं, ये क्या करती है, टीचर्स को हेल्प करती है। It is a set of three hierarchical, hierarchical model used to classify educational learning objective into the level of complexity and specificity. मतलब कॉम्प्लेक्स से स्पेसिफिक फॉर्म में हम कैसे जाते हैं, ये तीन हायरार्किकल ऑर्डर हमें एक्सप्लेन करती हैं, ठीक है, जिसमें आता है कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर। अब देखो सबसे पहले बात करते हैं कॉग्निशन की। कॉग्निशन में हमारी क्या आ जाती है, क्रिटिकल थिंकिंग आ जाती है, ठीक है, इंटेलेक्चुअल स्किल्स आ जाती हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग आ जाती है, नॉलेज को हम क्या करते हैं, क्रिएट कर पाते हैं। तो ये सारा कुछ जो आ, किसमें आता है, हमारा कॉग्निटिव डोमेन में आता है, ठीक। अब कॉग्निटिव डोमेन में देखो सबसे पहले जो आया था ये, सबसे पहले इसमें जो बात की गई थी इसमें इन कॉग्निटिव के डोमेन में, ये कैसा है, हायरार्किकल ऑर्डर में, ठीक। तो सबसे पहले इसमें बात की गई थी नॉलेज, सब, फिर आया कॉम्प्रिहेंशन, फिर आया एप्लीकेशन, फिर एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन। देखो इसको समझने की अगर कोशिश करें तो कैसे समझेंगे, मतलब ये क्या है, थ्री learning domains हैं, ठीक है। थ्री learning domains कौन से हैं आपके, कॉग्निटिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन, ठीक। कॉग्निटिव डोमेन को क्या किया गया, सिक्स कैटेगरीज में जो एंडरसन थे और क्रैथहोल ने, ठीक है, एंडरसन एंड क्रैथहोल ने कॉग्निटिव डोमेन को सिक्स स्टेजेस में डिवाइड किया, ठीक है। Easy to complex, easy to complex, ये हमारा डोमेन कैसे जाता है, ऐसे जाता है, ठीक है। उसको भी रिवाइज करके सबसे पहले ये नाउन के फॉर्म में था, ठीक है, उसके बाद इसका रिवीजन हुआ तो ये आया वर्ब के फॉर्म में। अब इसको डिस्कस करते हैं कैसे, ठीक। तो ये कॉग्निटिव डोमेन क्या होता है, हमारी इंटेलेक्चुअल स्किल्स और जो क्रिटिकल थिंकिंग होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हो गई, नॉलेज को कैसे क्रिएट करेंगे, ठीक है, ये सारा कुछ हमारा किसमें आता है, कॉग्निटिव डोमेन में आता है। बेसिकली इसको दिया किसने था, एंडरसन एंड क्रथोल ने दिया था, एंडरसन एंड क्रथोल ने दिया था। सबसे पहले ये नाउन की फॉर्म में आया था, उसके बाद ये रिवाइज होके वर्ब की फॉर्म में आया। जब नाउन के फॉर्म में आया तो उसमें आ, सबसे पहले ये क्या इजी टू कॉम्प्लेक्स समझाता है। सबसे पहले आता है आपका नॉलेज, फिर आता है आपका कॉम्प्रिहेंशन, फिर आता है एप्लीकेशन, फिर आता है एनालिसिस, फिर आता है आपका सिंथेसिस, फिर आता है इवैल्यूएशन, ठीक। अब देखो जब ये किस फॉर्म में था, नाउन के फॉर्म में था, नाउन के फॉर्म से कन्वर्ट करके ये क्या बन गया, वर्ब के फॉर्म में। तो नॉलेज को क्या बोला गया, रिमेम्बरिंग, कॉम्प्रिहेंशन को क्या बोला गया, अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। एप्लीकेशन मतलब अप्लाइंग, ठीक है, वर्ब की फॉर्म में आ गया। एनालिसिस का मतलब एनालाइजिंग, सिंथेसिस जो था, अब यहाँ पे कुछ ऐसा हो गया ये, ठीक है, ऐसे आप याद कर पाओगे। ठीक है, सिंथेसिस का मतलब क्या हो गया? क्रिएटिंग, और इवैल्यूएशन हो गया आपका इवैल्यूएटिंग। ये थोड़ा इंटरचेंज हो गया। अब नॉलेज की बात करते हैं सबसे पहले, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, हम अपनी नॉलेज को रिकॉल करते हैं। यहाँ पे रिकॉलिंग ऑफ नॉलेज, सबसे यहाँ पे क्या रिमेम्बरिंग की बात करते हैं। नॉलेज को किससे रिलेट किया गया, मतलब वर्ब की फॉर्म में कैसे आया, ये रिमेम्बरिंग में आया। तो यहाँ पे क्या आया, हम जो भी हमारी नॉलेज होती है, ठीक है, हमारी जो नॉलेज है उसको हम क्या करते हैं, रिकॉल करते हैं अपनी मेमोरी में, ठीक है। मतलब ये मेमोरी लेवल पे होता है, ठीक है। नॉलेज को हम यहाँ पे रिट्राइव करते हैं, ठीक है। रिट्राइवल हो गया, रिकॉल हो गया, रिटेंशन हो गया, ये सारा कुछ कहाँ पे आता है हमारा, इस लेवल पे आता है, ठीक। अब उसके बाद आता है अंडरस्टैंडिंग लेवल। जब हम नॉलेज को रिकॉल कर लेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, जो भी नॉलेज होगी उसको हम अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारी क्या आती है, अंडरस्टैंडिंग, मतलब हम नॉलेज की जो मीनिंग है उसको हम कंस्ट्रक्ट कर पा रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट उसके फंक्शंस को समझ पा रहे हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ पा रहे हैं, है ना। जो भी ग्राफ है, जो भी मैसेजेस हैं अंडरस्टैंडिंग स्टेज पे, इस सेकेंड स्टेज पे, ठीक है, उसको हम यहाँ पे समझ पा रहे हैं। उसके बाद उन सारी चीजों को जो भी हमारी कंसेप्ट को हमने समझा है, जो भी रिलेशनशिप हमने समझा है, जो भी नॉलेज हमने कंस्ट्रक्ट की है, उसको हम क्या कर रहे हैं, अप्लाई कर पा रहे हैं, ठीक है। उसके प्रोसीजर्स को हम अप्लाई कर पा रहे हैं। उसके बाद एनालिसिस का मतलब क्या होता है, ब्रेक डाउन कर देना। एनालिसिस का मतलब क्या होता है यहाँ पे, ब्रेक डाउन कर देना, ठीक है। ब्रेक डाउन कर देते हैं, उसके बाद फिर इसको इवेल्युएट करते हैं, बाद में फिर से क्रिएट कर पाते हैं। यहाँ पे देख लो, नॉलेज का मतलब हो गया जो भी आपकी जो नॉलेज है उसको रिकॉल करना, ठीक है, फिर उसको कॉम्प्रिहेंड करना, उस नॉलेज को अंडरस्टैंड कर पाना, अंडरस्टैंड करने के बाद उसका एप्लीकेशन समझ पाना, एप्लीकेशन समझने के बाद उसको छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करना, ठीक है, फिर उसको सिंथेसिस करना, सिंथेसिस करने का मतलब क्या, जोड़ देना, बाद में उसको इवेल्युएट करना। इसको आप लर्न कैसे कर सकते हो, क्या है, काश, जैसे मैंने याद किया क्या काश, ठीक है। अब के का मतलब क्या हुआ आपका, रिमेम्बरिंग, सी का मतलब क्या हुआ, अंडरस्टैंडिंग, ए का मतलब क्या है, के काश, सबसे पहले एप्लीकेशन आएगा, एप्लीकेशन का मतलब क्या हुआ, अप्लाइंग, एनालिसिस का मतलब क्या हो गया आपका, एनालाइजिंग। अब इन दोनों को क्या कर दो, ऐसे क्रॉस में कर दो, ये हो जाएगा इवैल्यूएटिंग, ये हो जाएगा क्रिएटिंग, ठीक। तो सबसे ऊपर क्या आता है आपका, इवैल्यूएशन आता है, और सबसे ऊपर यहाँ पे क्या आएगा आपका, क्रिएटिंग आएगा, ठीक। ऐसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि टॉप पे क्या आता है, ठीक है, हाईएस्ट ऑर्डर में क्या आता है, ऑर्डर में सबसे हाईएस्ट क्या होता है, तो ये हमेशा इवैल्यूएटिंग, क्योंकि हमारा जो ये है ऐसे रहता है हमेशा ऊपर, नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, ठीक। अब बात करते हैं अफेक्टिव डोमेन। अगर अफेक्टिव डोमेन की हम बात करते हैं, अच्छा एक चीज यहाँ पे और देख लो कि इसमें कई सारे जो ये हम ऐसे जब कि हम कॉग्निटिव डोमेन को, ठीक है, कॉग्निटिव जो लर्निंग है उसको हम एसेस कर, कैसे कर पाते हैं, उसको असेसमेंट, उसको मतलब उसको टेस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप्स का टेस्ट यूज करते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टेस्ट का यूज करते हैं, ठीक है। अब ये जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट भी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, और उसके अलावा वो भी दो टाइप्स के होते हैं, ठीक है, अच्छा देख लो, दो टाइप्स के होते हैं। पहला क्या होता है, सिलेक्शन टाइप का होता है, ठीक है, पहला क्या होता है यहाँ पे, सिलेक्शन टाइप होता है। दूसरा क्या होता है आपका यहाँ पे, शॉर्ट आंसर टाइप होता है, शॉर्ट आंसर टाइप होता है, ठीक है। मतलब क्या होता है, कॉग्निटिव जो ये लर्निंग है, अगर हम उस असेसिंग की बात करें कॉग्निटिव लर्निंग की, तो कौन सी मेथोडोलॉजी है, कौन से मेजर्स हैं, कौन से किस टेस्ट से हम इसको मेजर कर पाते हैं, तो उसमें आता है आपका ऑब्जेक्टिव टेस्ट आता है, और उसके अलावा क्या आता है आपका एसे टाइप टेस्ट, दो टेस्ट आते हैं यहाँ पे, ठीक है। और जो ये ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होता है वो भी उसको भी हम, उसके भी दो टाइप्स होते हैं, एक होता है सिलेक्शन टाइप, एक होता है आपका शॉर्ट आंसर टाइप्स, ठीक है। तो यहाँ पे जब सिलेक्शन टाइप्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जनरली यहाँ पे क्वेश्चंस होते हैं, इनकम्प्लीट स्टेटमेंट होते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे आपके मल्टीपल चॉइस आइटम आ सकते हैं, अल्टरनेट जो रिस्पॉन्स होते हैं, मैचिंग the column आ सकते हैं, ठीक है, ये सारा कुछ आता है। अब शॉर्ट आंसर टाइप में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस होते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं आपके, स्टैंडर्ड टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। फिर आ जाते हैं हम नेक्स्ट वाले पे, अफेक्टिव डोमेन की बात करते हैं। अफेक्टिव डोमेन को बात करें, अफेक्टिव डोमेन किसने दिया था, क्रैटहोल ने दिया था, ठीक। इसको अगर याद रखना है तो जिससे मैंने याद रखा था वॉक आर स्क्वायर, ऐसे मैंने इसको याद रखा था, ऐसे याद कर सकते हो क्योंकि बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है इसमें, ठीक है, तो इसलिए निमोनिक से याद करना जरूरी है। अफेक्टिव डोमेन क्या करता है, हमारी फीलिंग, इमोशन, बिलीफ, आइडियाज, इन सब के साथ डील करता है। Affective domain focus on the attitudes, values, interest, appreciation of learners. The hierarchy associated with it begins with receiving. सबसे पहले हम क्या करते हैं, रिसीव करते हैं। अब मैं कुछ बोल रही हूँ तो आप क्या कर रहे हो, उसको रिसीव कर पा रहे हो, है ना। उसके बाद आता है रिस्पॉन्डिंग, ठीक, आप उसको रिस्पॉन्स कर रहे हो। रिसीविंग की बात क्या आता है, रिस्पॉन्डिंग। अब उसका कुछ आप रिस्पॉन्स करोगे, फिर आपने उसको अपनी लर्निंग में ले आए, तो ये क्या हो गया, वैल्यूइंग। उसके बाद आपने क्या किया, उस लर्निंग को ऑर्गेनाइज कर लिया, ऑर्गेनाइजेशन। फिर आता है आपका कैरेक्टराइजेशन, ठीक। तो ये क्या होते हैं, फाइव स्टेप्स होते हैं, इसका ध्यान रखिएगा, ये सिक्स स्टेप्स में होते हैं, ये फाइव स्टेप्स में होता है। तो इसका अगर हाईएस्ट ऑर्डर पूछा, हाईएस्ट पूछा जाएगा तो क्या होगा, कैरेक्टराइजेशन, और इसका पूछा जाएगा तो इवैल्यूएशन नाउन के फॉर्म में और वर्ब के फॉर्म में क्रिएटिंग, ठीक। अब देखो रिसीविंग को समझना है, मतलब ये क्या होता है, कोई भी हम अवेयर है, आप, हम, मैं बोल रही हूँ, कोई भी कंटेंट जब मैं बोल रही हूँ तो उसको आप रिसीव कर पा रहे हो, ठीक है। रिसीव करने के बाद क्या करोगे, उस पर रिस्पॉन्ड करोगे, ठीक है। अगर समझ में आ गया तो उसको वैल्यू करोगे, फिर ऑर्गेनाइज करोगे उन लर्निंग्स को, फिर आता है आपका करेक्टराइजेशन, जिसको आप याद किससे कर सकते हो, वॉक आर स्क्वायर से भी याद कर, याद कर सकते हो, ठीक। अब आते हैं साइकोमोटर डोमेन में। साइकोमोटर डोमेन मतलब हमारे मूवमेंट, मोशंस से डील करता है, फिजिकल से डील करता है, ठीक है, फिजिकल टर्म है। The psychomotor domain encompasses the ability of a learner to physically accomplish task and perform movement and skill. Physical से रिलेटेड जो भी चीजें आ जाती हैं, ठीक है, स्किल्स आ जाती है, मूवमेंट से रिलेटेड जो चीजें होती हैं वो सारी कुछ यहाँ पे आती हैं। इसको कई बार रिवाइज किया गया। सबसे पहले डेव आर एच ने दिया 1970 में, जो हमें पढ़ना है, ठीक है, ये वाला। फिर हैरो ने 1972 में किया, सैमसन ने 1972 में किया, ठीक। अब आप सबसे पहले यहाँ पे देखो जो हमारे सिलेबस में है, डेव का है, जिन्होंने बताया imitation, manipulation, precision, articulation and naturalisation. इसको हम कैसे ध्यान रखेंगे, I am पान, ऐसे याद रखोगे तो ध्यान में रहेगा, वरना भूल जाओगे। आई का मतलब हुआ इमिटेशन, मतलब इमिटेट कर पाना, हम किसी चीज को इमिटेट कर पा रहे, समझ पा रहे हैं, फिर उसको हम मैनिपुलेट कर पा रहे हैं। जब समझ जाएंगे, हमारी अंडरस्टैंडिंग सब अब बढ़ जाएगी, तो हम इसको चीज़ को मैनिपुलेट कर पाएंगे। फिर हमें प्रिसीजन आ जाएगा, मतलब एक्यूरेसी आ जाएगी, फिर आर्टिकुलेशन आ जाएगा, फिर हम नेचुरलाइज हो जाएंगे उसी प्रैक्टिस को बार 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 बार। एक क्वेश्चन है मैथ्स का, जैसे आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है, उसके क्वेश्चंस को आप कई बार कई बार कई बार सॉल्व करते रहो करते रहो करते रहो, तो एक बार आप क्या हो जाएगा, वो स्किल आपके अंदर नेचुरलाइज हो जाएगी, ठीक है, अनकॉन्शियसली भी आप उसको कर पाओगे, ठीक। तो डेव साइकोमोटर डोमेन था, उसमें उन्होंने imitation, manipulation, precision, articulation and naturalisation, ठीक है, इन चार पांच स्टेप्स के बारे में बात की, जिसमें नेचुरलाइजेशन आपका हाईएस्ट है। ये जो चलता है वो कुछ ऐसे चलता है। इसमें भी मैंने बात नहीं की। एफेक्टिव डोमेन्स में भी कुछ टेस्ट होते हैं, एफेक्टिव डोमेन्स को टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें आता है आपका एफेक्टिव डोमेन्स में सेल्फ रिपोर्ट। सेल्फ रिपोर्ट ये कुछ टूल्स हैं इसको असेस करने के लिए एफेक्टिव डोमेन डोमेन्स को, ठीक है। सेल्फ रिपोर्ट हो गया, फिर आता है रेटिंग स्केल्स का, यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं, है ना। और किसका यूज कर पाएंगे हम यहाँ पे, लिकर्ट स्केल, ठीक है, लिकर्ट स्केल का यूज कर पाएंगे, ठीक है। और थर्स्टन स्केल जो है आपकी, ठीक है, ये सारा कुछ पढ़ा होगा, हो सकता हो आपने, थर्स्टन स्केल, ठीक है। इन सारी चीज, ये कुछ टूल्स हैं जिनका हम यूज करते हैं एफेक्टिव डोमेन को एसेस करने के लिए, ठीक है? फिर साइकोमोटर डोमेन में हम कौन कौन से टूल्स का यूज़ करते हैं? यहाँ पे हम चेकलिस्ट यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? चेकलिस्ट का यूज़ करते हैं, ठीक है? और क्या यूज़ करते हैं यहाँ पे हम? चेकलिस्ट के अलावा यहाँ पे हम यूज़ करेंगे एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? एनेक्डोटल जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनका भी यहाँ पे यूज़ हो सकता है। और क्या आ जाएगा? चेकलिस्ट हो गया, एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स हो गए आपके, रेटिंग स्केल्स का हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? रेटिंग स्केल्स का हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ टूल्स थे आपके, ठीक है, जिनको हम साइकोमोटर डोमेन को एसेस करने एक्सेस करने के लिए यूज करेंगे। चेकलिस्ट हो गया, एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स हो गया, ठीक है, रेटिंग स्केल्स हो गया। अफेक्टिव डोमेन्स में हम सेल्फ रिपोर्ट हो गया, रेटिंग स्केल्स हो गया, लिकर्ट स्केल हो गया, थर्स्टन स्केल्स हो गया, ठीक है। और कॉग्निटिव डोमेन में हम ऐसे टाइप टेस्ट का या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट का यूज करेंगे, ठीक। देखो थ्री डोमेन्स ऑफ लर्निंग ये किसने दिया था? बेंजामिन ब्लूम ने 1956 में पब्लिश किया था। इन्होंने लर्निंग्स के तीन डोमेन बताया था, जिसको हायरार्किकल हायरार्किकल ऑर्डर में इन्होंने हायरार्किकल ऑर्डर में इन्होंने रिप्रेजेंट किया था, ठीक। इन्होंने बताया था जो भी लर्निंग होगी वो कॉग्निटिव हो सकती है, अफेक्टिव डोमेन में हो सकती है या फिर साइकोमोटर डोमेन में हो सकती है। कॉग्निटिव कहने का मतलब है थिंकिंग, अफेक्टिव कहने का मतलब है फीलिंग, साइकोमोटर कहने का मतलब है फिजिकल। कॉग्निटिव डोमेन से अगर बात करें तो हमारी यहाँ पे इंटेलेक्चुअल स्किल्स हो गई, क्रिटिकल स्किल्स हो गई, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गई, ठीक है, ये सारा कुछ आता है। इसको भी आ, इसको एंडरसन और क्रैथोल ने दिया था। इसको पहले नाउन के फॉर्म में इन्होंने दिया, जिसमें आपका कैकाश, knowledge comprehension application analysis synthesis and evaluation is the highest, ठीक। इसको नाउन के फॉर्म में दिया, फिर इसी को इन्होंने कन्वर्ट कर दिया वर्ब के फॉर्म में, ठीक है, जिसमें नॉलेज आ गया हमारा रिमेम्बरिंग में, कॉम्प्रिहेंशन आ गया अंडरस्टैंडिंग में, एप्लीकेशन आ गया अप्लाइंग में, एनालिसिस आ गया एनालाइजिंग में, सिंथेसिस हो गया हमारा क्रिएटिंग, ठीक है, और इवैल्यूएशन हो गया इवैल्यूएटिंग, ठीक। अब इस कॉग्निटिव डोमेन को टेस्ट करने के लिए दो टूल्स का यूज किया गया, दो टेस्ट का यहाँ पे यूज किया गया है, ठीक, ऑब्जेक्टिव टेस्ट और एसे टेस्ट, ठीक। अफेक्टिव डोमेन किसने दिया था? अफेक्टिव डोमेन्स की बात क्रैथोल ने की थी, जिनमें हमारे जो वैल्यूज है, हमारा जो एटीट्यूड है, ठीक है, इंटरेस्ट है, उसके बारे में बात की गई, जिसे हम याद कर सकते हैं निमोनिक के through walk square. Walk square कहने का मतलब क्या है? C is the highest characterization. सबसे पहले हम रिसीव करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे, वैल्यू करेंगे, ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर कैरेक्टराइजेशन। Then आता है साइकोमोटर, जिसमें हमें डी एच और डी एच ये डेव का पढ़ना है, ठीक है, 1970 में इन्होंने दिया था, जिससे हम लर्न कर सकते हैं I am पान। आई का मतलब इमिटेट, फिर आता है एम का मतलब मैनिपुलेट करना, सी पी का मतलब होता है प्रेसिजन, ए का मतलब आर्टिकुलेट कर पाते हैं, एक साथ हम कर पाते हैं, ठीक है, सारी चीजों को, ठीक, आर्टिकुलेट टुगेदर, ठीक, नेचुरलाइजेशन, फिर वो अनकॉन्शियसली हम यूज कर पाते हैं, ठीक। यहाँ पे हम कौन कौन से टूल्स का यूज़ करेंगे इसको करने के लिए? चेकलिस्ट हो गया, एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स हो गया, रेटिंग स्केल्स हो गई, क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक्स का भी यहाँ पे यूज़ कर लिया जाता है, ठीक। तो ये सारा कुछ हमने यहाँ पे आज पढ़ लिया है, ठीक। यहाँ पे आपका सेवन बी का जो सेक्शन है पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक। सेवन बी है जो वो आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है। एक मिनट, कुछ बचा तो नहीं है, हाँ, R H Dave of learning, ठीक, सेवन बी कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम यहाँ पे इसके बाद हम डिस्कस करेंगे सेवन ए को, ठीक है। सेवन ए को इसके बाद हम सेवन ए कह रही हूँ, सेवन सी को, ठीक है, सी सेक्शन है, इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं। हम्म, हमने सेवन ए कंप्लीट कर लिया, ठीक, सेवन बी कंप्लीट कर लिया, दो हो गए। अब सेवन सी और सेवन डी को हम डील करेंगे आगे, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम सेवन सी के बारे में बात करेंगे, ठीक। अगर वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियोस को and share with your friends जो UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं पेपर टू एजुकेशन की, ठीक है। That is all for all for today. Thank you so much.